हेलो एफ्रीवान वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल आज मैं वेजिटेरियन्स की फेवरेट पनीर बटर मसाला बना रही हूं बहुत ही टेस्टी बना है चलिए फिर स्टार्ट करते हैं त्री मीडियम साइज ओनियन स्लाइस करे वे फोर टोमाटोस लिया है मैंने यह 100 ग्राम पनीर है फ्रेश पनीर 15 से 20 काजू बटर 4 टीस्पून यह फ्रेश क्रीम है हूमेड यहां पर मैंने एक पैन में 2 टीस्पून बटर आट किया है बटर जैसे ही मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें स्लाइज्ड ओनियन्स अट करेंगे ओनियन्स को हमें सॉफ्ट करना है ज्यादा नहीं पकाना है जैसे ही ओनियन्स अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे तब हम इसमें टोमाटोस अट करेंगे तोमेटोस को भी हमें आज सॉफ्ट करना है थोड़ा तोमेटोस पर से सॉफ्ट हो जाएंगे तब हम इसमें काजू एड़ करेंगे यहां टोमेटो और ओनियन सॉफ्ट हो गए है अब मैं इसमें काजू दाल रही हूं यह तीन इंग्रीडियंट को हमें सॉफ्ट करना है फाइम मिनिट्स के लिए हम इसे सिमर पे पकाएंगे सिम रखकर फाइम मिर्स हो गए हैं यहां एक बार चेक कर लेते हैं यह अच्छी तरह से अब सॉफ्ट हो गए हैं अब हम इसे थंडा होने के लिए रख देंगे और इसका पेस्ट बनाएंगे पनीर को मैंने यहां पर छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है फिर से दूसरे पैन में टू टी स्पून बटर आट किया है जैसे बटर मिल्ट हो जाएगा तब हम उसमें एक बे लीफ दो इलाइची और दो लॉंग आट करेंगे अब हम इसमें 1- ciupped onion आट करेंगे उस से थोड़ा सा पकाने के बाद उसमें मसाले आट करेंगे रेड चिलि पाउडर 1 टी स्पून हलदी 1 बाई 4 टी स्पून धनिया पाउडर 1 बाई 4 टी स्पून अधर क्लेशन का पेस्ट 1 टी स्पून इसे हम इसमें आट कर लेंगे यह ओनियन काजू और टोमाटो का पेस्ट है अब वो भी इसमें आट करेंगे इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम वन टीस्पून सॉल्ट मैं आट कर रही हूं आप सॉल्ट आपके टेस्ट के एकॉर्डिंग लीजिए हाफ ग्लास वाटर आट कर रही हूं मैं इसमें ज्यादा कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं यहाँ पर पनीर के पीसे आट कर लीजिए वो क्लिप मुझे से मिस हो गया था यहाँ पर मैंने आट कर लिया है पनीर five minutes के लिए से थोड़ा पकाने के बाद सारे flavors इसमें आड हो गए हैं अब हम इसमें क्रीम आट करेंगे त्री टेब्ल स्पून क्रीम आट करने से बटर मसाला बहुती टेस्टी बनता है अब अच्छे से मिक्स करने के बाद हम 5 मिनिट्स के लिए इसे सिम पर रख देंगे आप इस पनीर बटर मसाला को रुमाली रोटी के साथ खा सकते हैं इससे इसका टेस्ट और भी दुगना हो जाएगा अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा यहाँ पर बन गया है हमारा पनीर बटर मसाला कुछ इस तरह सा दिख रहा है बहुत ही टेस्टी है यह आप जरूर ट्राइगी जिएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी जरूर बताएए अल्ला आफ़ेश